नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज इस स्पेशल क्लास में हम चर्चा करेंगे कि असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए हमारे पास क्या मौका है और किस प्रकार से हम तैयारी करें। तो मौका बड़ा ही सुनहरा आया है, गोल्डन चांस आया है। कल ही राजस्थान सरकार ने राजस्थान लोक सेवा आयोग को, आरपीएससी को कुल बावन, उन्नीस सौ बावन पदों के लिए, उन्नीस सौ बावन पदों के लिए अभिशंसा भेजी है। और अभी राजस्थान पात्रता परीक्षा का एग्ज़ाम हो रहा है, यानी सेट का एग्ज़ाम हो रहा है, जो कि 19 मार्च को है। और जैसे ही ये एग्ज़ाम होता है, या हो सकता है उससे पहले भी आरपीएससी है वो उन्नीस सौ बावन पदों के लिए विज्ञप्ति जारी कर दे। विज्ञप्ति में क्या योग्यता है उसकी चर्चा हम कल कर चुके हैं कि शैक्षणिक योग्यता क्या है, आयु क्या है, पीएचडी की अनिवार्यता वगैरह, उन सब मुद्दों पे हम चर्चा कर चुके हैं। आज हम केवल यही करेंगे हमारे विषय के बारे में, samajshastra के बारे में। और samajshastra की इसमें कुल 80 पोस्ट है, 80 पोस्ट है वो sociology की है। तो ख्वाब होता है, मेरा भी ख्वाब था। मैंने सन 2001 के अंदर, सॉरी 2011 के अंदर असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का ख्वाब देखा था और भर्ती आई थी वो 2015 में आई थी। कब आई थी? 2015 में आई थी। तो लगभग चार साल तक तो कोई भर्ती आई ही नहीं थी और पद भी इतने नहीं थे जितने अब है, उससे बहुत कम थे। कुल सैंतीस पद थे उस समय। कितने थे? सैंतीस पद थे। तो अब अस्सी पद हैं, तो बहुत ही अच्छी पोस्ट है। और आपका इंतज़ार अगर इतना ही है तो भी आपके लिए अच्छी बात है। वहाँ 2017 में हमारा एग्ज़ाम हुआ था और उस दौरान तैयारी तो 2011 से ही कर रहे थे, बनना ही assistant professor था, तो इसलिए उस तैयारी का बेनिफिट भी मिला और आल राजस्थान मेरी सेकंड रैंक आई थी। तो अब मैं आपको थोड़ा सा जो मेरा अनुभव है वो शेयर कर सकता हूँ एक samajshastra का विद्यार्थी होने के नाते कि किन किन पुस्तकों का हम अध्ययन करें और किस प्रकार से अध्ययन करें ताकि हमारा सिलेक्शन है, आपका जो सिलेक्शन है, आप भी assistant professor बन जाओ। और मैंने तीन चार जॉब की है। मैं पहले राजस्थान पुलिस में कांस्टेबल था, बाद में स्कूल एजुकेशन में भी रहा हूँ, एक बार समाज कल्याण विभाग में भी मुझे मौका मिला था और अब मैं assistant professor हूँ। तो ये जो पोस्ट है assistant professor की, ये सबसे अच्छी जॉब है, सबसे अच्छी जॉब है। इसमें इतने अवसर हैं कि इसकी कोई सीमा नहीं है। ये ज्ञान का सर्वोच्च स्तर है, इससे आगे ज्ञान के आधार पे कोई पद नहीं आता है। प्रशासनिक पद हो सकता है, अच्छी खासी सैलरी मिलती है और अच्छा खासा अवसर मिलता है अपने आप को दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का।
तो आज हम sociology सब्जेक्ट के बारे में चर्चा करेंगे कि इसका SYLLABUS क्या है और हमारी रणनीति क्या रहनी चाहिए ताकि हम भी assistant professor है वो बन सके। तो पहले एक नज़र में इसके SYLLABUS पे डाल लेता हूँ, उसके बाद में हम चर्चा करेंगे कि किन पुस्तकों का अध्ययन करना चाहिए और किस प्रकार से अध्ययन करना चाहिए। अब इसका एग्ज़ाम तो देखो चार पाँच महीने तो लग ही जाएंगे कम से कम। हो सकता है कि अभी दिसंबर के अंदर इलेक्शन है उसके बाद भी हो, हो सकता है ये सरकार एक बार फॉर्म भरवा ले या एग्ज़ाम भी करवा ले। तो एग्ज़ाम होंगे तो मान के चलो कि आपके पास चार या पाँच महीने का वक्त होगा। कितने महीने का? चार पाँच महीने का वक्त होगा। जून जुलाई से पहले एग्ज़ाम होने की कोई इसकी संभावना नहीं है। तो अच्छा खासा वक्त है, चार पाँच महीने किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए पूर्णतः पर्याप्त रहते हैं। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसके कुल तीन पेपर होते हैं। कितने पेपर होते हैं? तीन पेपर होते हैं। पेपर फर्स्ट जो कि सब्जेक्ट का ही होता है, सेकंड जो सब्जेक्ट का होता है, और थर्ड। तो ये पिचहत्तर नंबर का होता है, ये भी पिचहत्तर नंबर का होता है और ये पचास नंबर का होता है। प्रत्येक जो पर्सन है वो सॉरी जो पर्सन आते हैं वो डबल आते हैं। 150 पर्सन आएंगे पिचहत्तर नंबर का, यानी एक पर्सन है वो आधे नंबर का होगा। इसमें भी 150 पर्सन आएंगे और इसमें 100 पर्सन आएंगे, यानी कुल 400 पर्सन होंगे। और पेपर होगा वो कितने नंबर का होगा? वो 200 नंबर का पेपर होगा और प्लस में 24 नंबर का इंटरव्यू है। तो कुल 224 नंबर में से मेरिट है वो बनती है। तो ये दोनों है सब्जेक्ट के हैं और ये जो राजस्थान सामान्य ज्ञान का है, तो इसके बारे में भी थोड़ी चर्चा करेंगे, लेकिन इनके बारे में मैं ज़्यादा बता देता हूँ। ये केवल 25% है और किस प्रकार से इसकी भी तैयारी करें ताकि इसमें भी अच्छे नंबर आ जाएं। तो पहला प्रश्न पत्र ये है, तो ये अपेक्षाकृत सेकंड की बजाय इजी है। इसके अंदर क्या है, बेसिक कॉन्सेप्ट आते हैं। क्या होते हैं? मूलभूत अवधारणाएं इसके अंतर्गत आती है। इसमें प्रत्येक में दोनों जो पेपर है उनमें तीन तीन पॉइंट है, तीन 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 पॉइंट के अंदर डिवाइड है पूरा का पूरा SYLLABUS। तो पश्चिमी सामाजिक विचारक है दूसरे पॉइंट के अंदर और तीसरे में है भारतीय सामाजिक व्यवस्था। तो मूलभूत अवधारणाएं, बेसिक कॉन्सेप्ट, ये किसी भी सब्जेक्ट के या कोई भी एग्जाम होता है उसमें ये तो आता ही आता है। अगर आप नेट किया है आपने या नेट अभी दे रहे हैं तो जो नेट दे रहे हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जो एमए फाइनल के बच्चे हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। शर्त ये है कि जो हमारी इंटरव्यू होगा उस टाइम हमारी ये डिग्री सारी कंप्लीट होनी चाहिए। और सेट का अगर आप दे रहे हैं तो सेट वाले भी ये फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपने नेट क्लियर किया है, एमए किया है, तो मान के चलते हैं कि कुछ कुछ ना बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में आपको आता है। और बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा गहराई से नहीं पूछी जाती है। अवधारणाएं, तो इसमें अवधारणात्मक समझ जरूरी है, इसमें फैक्ट ज़्यादा नहीं पूछे जाते हैं, आपको उसका अर्थ पता होना चाहिए। तो इसके लिए हम बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए कौन सी पुस्तकें पढ़ें, तो इसके लिए कोई ज़्यादा ऐसा नहीं है कि भारी भरकम बहुत सारी किताबें पढ़ें। एक तो मेरी राय ये है कि एक ओपन यूनिवर्सिटी की कोई भी बुक होती है, ओपन यूनिवर्सिटी की, चाहे इग्नू है, इग्नू की लैंग्वेज थोड़ी सी टफ है, अगर आपको इग्नू की पसंद नहीं आती है तो एक कल भी मैंने चर्चा की थी उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी की, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी की बुक्स है, वो काफ़ी अच्छी पुस्तक है और उस बेसिक कॉन्सेप्ट को उन्होंने बड़ी डीपली समझा रखा है। तो वहाँ से आप है वो इन बुक्स से है वो तैयारी कर सकते हैं। मैं किसी गाइड की चर्चा नहीं करूँगा, मैं किसी गाइड की चर्चा नहीं करूँगा। हाँ, अंत में ये ज़रूर बताऊँगा कि टेस्ट सीरीज़ के लिए मेरे पास क्या ऑप्शन है आपके लिए। तो बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए ओपन बुक की होगी। इनके अलावा एक जेपी सिंह की आती है, किन की आती है? जेपी सिंह की पुस्तक आती है samajshastra. राइटर कौन है? जेपी सिंह है। और उसके प्रकाशक कौन है? पी एच आई प्रकाशन है। क्या है? पी एच आई प्रकाशन। मैं सब पे चर्चा कर लेता हूं। हमारा जो पहला पॉइंट हो गया बेसिक कॉन्सेप्ट, दूसरा मॉडर्न थिंकर और भारतीय सामाजिक व्यवस्था, इन तीनों पे एक एक करके चर्चा हम कर लेते हैं। तो पहला जो है बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए, एक तो मैंने बता दी ओपन यूनिवर्सिटी की बुक हो गई, क्योंकि अब एक बुक से काम नहीं चलेगा, ये ज्ञान के लेवल का हाईएस्ट एग्जाम है। अगर आप इस सम्मानित पद पे आना चाहते हैं तो आपको उसी अनुरूप मेहनत भी करनी पड़ेगी। दूसरी पुस्तक है जेपी सिंह की है, किन की है? जेपी सिंह की है, पीएचआई प्रकाशन है, पीएचआई प्रकाशन है। इसमें इंडियन जो सामाजिक व्यवस्था है, भारतीय सामाजिक व्यवस्था और बेसिक कॉन्सेप्ट दोनों एक साथ मिल जाएंगे आपको। और तीसरा ऑप्शन है वो है साहित्य भवन पब्लिकेशन आगरा की, साहित्य भवन पब्लिकेशन आगरा। ये तीन किताबें हैं जो अच्छी क्वालिटी की है। आप तीनों में से कोई एक किताब है वो, एक नहीं दो किताब आपको कम से कम पढ़नी पड़ेगी। हाँ, वक्त है तो आप तीनों भी ले सकते हैं या आपने पहले से इनको पढ़ रखा होगा। तो बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए ये पर्याप्त है। अगर हम बात करें वेस्टर्न थिंकर्स के लिए, वेस्टर्न थिंकर्स के लिए अगर हम बात करेंगे तो वेस्टर्न थिंकर्स के लिए एक एस एल दोषी, एस एल दोषी एवं पीसी जैन, दोषी एवं जैन की है, रावत पब्लिकेशन की। क्या है? रावत पब्लिकेशन। बहुत ही अच्छी पुस्तक है। इसके अंदर आपको बेसिक जो वेस्टर्न थिंकर्स हैं वो एक ही बुक में मिल जाएंगे आपको। दोषी एवं जैन की है, रावत पब्लिकेशन की है। एक ही बुक के अंदर आपको सारे के सारे जो थिंकर्स हैं आपके SYLLABUS में वो मिल जाएंगे। एक पुस्तक आती है उसमें केवल कार्ल मार्क्स, मैक्स वेबर और इमाइल दुर्खिम के बारे में होता है, वो बुक्स आपको नहीं लेनी है। वो लेनी है जिसमें लगभग आठ नौ वेस्टर्न थिंकर दिए हुए हैं। इसके अलावा वेस्टर्न थिंकर्स की तो पुस्तक कंप्लीट नहीं होते हैं, एक साहित्य भवन पब्लिकेशन की है, लेकिन उसमें सारे के सारे वेस्टर्न थिंकर्स है वो नहीं आते हैं। तो सबसे अच्छा ऑप्शन वेस्टर्न थिंकर के लिए दोषी एवं पीसी जैन है। इसके अलावा कोई यूनिवर्सिटी की बुक्स आपको मिलती है तो वो भी अच्छी बुक्स मानी जाएगी। तीसरा जो हमारा है वो है भारतीय सामाजिक व्यवस्था। भारतीय सामाजिक व्यवस्था। अब सामाजिक व्यवस्था की बात करें तो मैंने एक पुस्तक तो आपको बता दी। कौन सी पुस्तक बता दी? जेपी सिंह की। जेपी सिंह की पुस्तक आएगी samajshastra अवधारणा एवं सिद्धांत। उसके अंदर ये दोनों पॉइंट होंगे, एक बेसिक कॉन्सेप्ट और एक भारतीय सामाजिक व्यवस्था। अगर भारतीय सामाजिक व्यवस्था की अलग से कोई किताब लेनी पड़े तो उसमें एक तो आती है साहित्य भवन पब्लिकेशन की। किसकी? साहित्य भवन पब्लिकेशन आगरा की, मोतीलाल गुप्ता एवं डी डी शर्मा, गुप्ता एवं शर्मा की पुस्तक है। क्या है? गुप्ता एवं शर्मा की पुस्तक है। साहित्य भवन पब्लिकेशन, गुप्ता एवं शर्मा राइटर है, और इंडियन सोसाइटी भारतीय सामाजिक व्यवस्था पुस्तक का नाम आपको मिलेगा। इसके अलावा एक उन्हीं की, इन गुप्ता जी की, मोतीलाल गुप्ता जी की एक पुस्तक और है। मोतीलाल गुप्ता जी की पुस्तक है, उस पुस्तक का नाम है, नाम उस पुस्तक में है, वो है हिंदी ग्रंथ अकादमी की, हिंदी ग्रंथ अकादमी जयपुर, हिंदी ग्रंथ अकादमी की है जयपुर, भारत में समाज। पुस्तक का नाम क्या है? भारत में समाज। ये भी अच्छी पुस्तक है, तो आप कोई भी इनमें से एक पुस्तक है वो ले सकते हैं। दोनों के ही राइटर है वो मोतीलाल गुप्ता हैं। हो सकता है कोई और भी हो, लेकिन जो मेरे ध्यान में आ रही है, जो मैंने पढ़ा है, उनके बारे में मैं बता सकता हूं, बाकी के बारे में नहीं बता सकता। और कोई अच्छी भी पुस्तक हो तो दो तीन पुस्तकें हो गई आपको, एक जेपी सिंह जी की हो गई, एक हिंदी ग्रंथ अकादमी की ये हो गई, और एक साहित्य भवन पब्लिकेशन आगरा की हो गई। और ओपन यूनिवर्सिटी की तो पढ़ ही लेनी चाहिए, कोटा की या उत्तराखंड की इग्नू की पुस्तकें तो पढ़ ही लेनी चाहिए। भारत में समाज। तो ये हमारा पहला जो पेपर है वो क्या होता है, इससे कंप्लीट होता है। कौन सा पेपर कंप्लीट होता है? पहला जो पेपर है हमारा वो कंप्लीट हो जाता है। अब आप बात करते हैं सेकंड पेपर की, तैयारी किस प्रकार से करनी है उस पर भी हम आएंगे। अब है सेकंड पेपर, इसमें भी कुल पिचहत्तर नंबर आते हैं, 150 परसेंट आएंगे, लगभग लगभग समान वेटेज ही आता है, 50-50 परसेंट है वो प्रत्येक यूनिट से पूछे जाते हैं।
सामाजिक अनुसंधान, सोशल रिसर्च, तो ये काफ़ी थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है। इन जो छः पॉइंट हमारे, तीन पॉइंट पहले पेपर के और तीन इसके, इसमें सबसे मुश्किल पॉइंट है वो मुझे यही लगता है सामाजिक अनुसंधान वाला। पिछली बार जब एग्जाम हुआ था असिस्टेंट प्रोफेसर का तो मैंने आंसर की जारी की थी, तो उसमें जो पहला पेपर था उसमें तो चार परसेंट मेरे गलत हुए थे, इसमें लगभग तेरह परसेंट वो भी सारे के सारे रिसर्च वाले थे। तो अब मैंने रिसर्च को पढ़ा है और यूट्यूब पे पढ़ाया भी है, तो आप उन वीडियोज़ को भी देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर। और रावत पब्लिकेशन की राम आहूजा, अगर पुस्तक आपको देखनी है, राम आहूजा की रावत पब्लिकेशन है, इस पुस्तक का कोई मुकाबला नहीं है। लैंग्वेज इसकी टफ होगी, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रश्न इसी पुस्तक में से आते हैं। मैंने अभी सोशल रिसर्च के जब मैं क्लासेस लगा रहा था, वीडियोस बना रहा था, तो मैंने लगभग लगभग आठ पुस्तकें पढ़ी। आठ पुस्तकों में एक टॉपिक पढ़ा और उसके बाद में मैंने क्लासें हैं वो बनाई है। तो उन आठ पुस्तकों में से मुझे राम आहूजा की लगी और इसमें कंप्लीट है, क्योंकि इसका जो साहित्य भवन पब्लिकेशन आगरा की भी सामाजिक अनुसंधान की है, एक बड़ी बुक आती है, उसमें ये सारे के सारे पॉइंट कवर हो जाएंगे। साहित्य भवन पब्लिकेशन आगरा की है, उसमें सारे के सारे ये पॉइंट है, इनको छोड़कर सारे के सारे कवर होते हैं उसके अंदर लगभग लगभग। लेकिन उसमें सामाजिक अनुसंधान के सारे पॉइंट नहीं होते हैं, लगभग तेरह चौदह पॉइंट होते हैं। और इसके अंदर कम से उसमें बीस लेसन है। कितने लेसन है? बीस लेसन है। और कुछ अगर नई पॉइंट जोड़े जाते हैं, क्योंकि मैं ये पिछले SYLLABUS की बात कर रहा हूँ, तो SYLLABUS में कोई बड़ी चेंजिंग नहीं होती, पाँच सात प्रतिशत होगी। तो उसमें आजकल एक आती है वीरेंद्र प्रकाश शर्मा की, वीरेंद्र प्रकाश शर्मा की, तो कुछ नए पॉइंट्स हैं वो केवल आपको उसी पुस्तक में मिलेंगे, बाकी में नहीं मिलेंगे। वीरेंद्र प्रकाश शर्मा की है, पंचशील प्रकाशन की है, सामाजिक अनुसंधान की। तो सामाजिक अनुसंधान हो गया अपना। और फिर है भारतीय सामाजिक विचारक, इंडियन थिंकर्स। अगर हम इंडियन थिंकर्स की बात करें तो इंडियन थिंकर्स बहुत ज़्यादा है इस पुस्तक में, बहुत ज़्यादा, सॉरी इसमें कई जोड़ दिए गए हैं तो उनको अलग अलग डिवाइड किया गया, तो लगभग 20 इंडियन थिंकर्स पूछे जाते हैं। तो इसमें प्राचीन भी है, इंडोलॉजी वाले भी हैं, दलित साहित्य का अध्ययन करने वाले भी हैं, नारीवादी भी हैं, सारे के सारे उसके अंदर आते हैं। तो इसके लिए एस एल दोषी की आती है, लेकिन उसके अंदर आपको लिमिटेड थिंकर्स के बारे में मिलेंगे। एक रावत पब्लिकेशन की बुक है, Rawat, Rawat publication, B K Nagla, writer कौन है? बी के नागला।
इसमें बीके नागला की पुस्तक में आपको काफ़ी सारे थिंकर्स मिल जाएंगे। तो रावत पब्लिकेशन की है, एस एल दोषी की है, उसमें भी लगभग दस एक थिंकर है, इसमें काफ़ी ज़्यादा थिंकर है। और एक उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी की बुक है, उसमें भारतीय सामाजिक विचारकों के बारे में डिटेल से बताया गया, उतना डिटेल से किसी और में नहीं बताया गया है जितना उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी की बुक में भारतीय सामाजिक विचारकों के बारे में बताया गया है। अगर वो बुक चाहिए तो मेरा telegram चैनल है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको लिंक उसका। और एक प्ले स्टोर से एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें भी ये सारी की सारी किताबें वहाँ पर आपको उत्तराखंड वाली मिल जाएगी। तो ये इंडियन थिंकर्स हो गया, इसमें हम कर लेते हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। एक है समाजशास्त्रीय सिद्धांत, क्लासिकल सिद्धांत जिसमें प्रकार्यवादी है, संरचनावादी है, संघर्षवादी है, तो वो तो पुराने थिंकर्स के अंदर आ जाते हैं। जो आधुनिक समाजशास्त्रीय विचारक है, परघटना शास्त्र है, फेनोमेनोलॉजी सॉरी एथनोमेथोडोलॉजी है, अंत्यक्रियावाद है, विनियम सिद्धांत है, ये आपको मिलेंगे। आधुनिकता है, उत्तराधुनिकता है, ये आपको सबसे अच्छे मिलेंगे। रावत पब्लिकेशन की पुस्तक है दोषी एवं जैन की, दोषी व Jain, Rawat publication, S L Doshi, मुख्य रूप से क्या है, S L Doshi, S L Doshi है, उनकी पुस्तक है आधुनिक समाजशास्त्रीय विचारक, आधुनिक समाजशास्त्रीय सिद्धांत या आधुनिक समाजशास्त्रीय विचारक, दो अलग अलग बुक है लेकिन दोनों में कंटेंट लगभग एक जैसा ही है, तो इसके अंदर ये चीजें आ जाती है। तो ये दो तीन दो तीन मैंने बता दिया आपको। एक रावत पब्लिकेशन की पुस्तकें अच्छी है, साहित्य भवन पब्लिकेशन आगरा की पुस्तकें अच्छी है, दो ये पब्लिकेशन है जो samajshastra की अच्छी पुस्तकें निकाल रहे हैं। मैं वही बता रहा हूं, मैं कोई गाइड नहीं बता रहा, मैं अरिहंत की या साहित्य कौन सी आती है वो नहीं बता रहा हूँ। एक वो गाइड आपके पास होनी चाहिए, लेकिन वो अलग तरीके से होनी चाहिए, उसमें नहीं होनी चाहिए मेन के अंदर, क्योंकि इसमें आप जाओगे तो चीज़ों को गहराई से पढ़ोगे, खुद पढ़ोगे तभी चीज़ें आएगी। आजकल जो प्रश्न है वो कोई तथ्यात्मक नहीं पूछे जाते हैं, समझ के आधार पे पूछे जाते हैं, और समझ है वो किसी गाइड को पढ़ने से नहीं आएगी, वो किसी के नोट्स पढ़ने से नहीं आएगी। नोट्स का मतलब क्या होता है, शॉर्ट के अंदर, तो वो किससे आएगी, वो आएगी इन मूल किताबों को पढ़ने से आएगी। अब कुछ कहते हैं कि reference book, reference book India के अंदर बहुत कम है। जो इंडियन थिंकर्स हैं उन्होंने भी अंग्रेजी के अंदर लिखी है, तो अंग्रेजी के अंदर तो काफ़ी है, हिंदी के अंदर कम है, तो उनका हिंदी अनुवाद है अंग्रेजी पुस्तकों का, योगेंद्र सिंह जी का या जी एस घुरिये का, एम एन श्रीनिवास का, एक दो पुस्तक इनकी भी है, इनकी अपने इमाइल दुर्खिम की, उनका भी हिंदी अनुवाद आपको मिल जाएगा, तो वो पुस्तकें आप पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर टाइम मिले तब की बात है। तो ये हमारी मैंने बता दी कि ये ये पुस्तक है जेपी सिंह की, थोड़ी सी अलग है इनसे, तो इनमें है हम अच्छे तरीके से चीज़ों को कर सकते हैं। तो ये तो पुस्तकों की बात हो गई। अब बात आती है कि तैयारी कैसे करें कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। इसके लिए आपको दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। एक तो आप कहते हो कि नोट्स, नोट्स हैं वो क्या होते हैं, खुद के तैयार करने पड़ेंगे, किसी की दूसरे के नोट्स पे मत भरोसा करना, क्योंकि दूसरा जैसे मेरे पास भी नोट्स है और आप मुझे नोट्स के लिए कहना भी मत, मैं किसी को नोट्स नहीं देता हूं, क्योंकि नोट्स देने का मतलब है कि उसके पैरों पे कुल्हाड़ी मारना। क्योंकि नोट्स का मतलब होता है कि शॉर्ट के अंदर नोट्स क्या होते हैं, शॉर्ट होते हैं। अगर आप शॉर्ट पढ़ोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, इसलिए नोट्स खुद के बनाओ, उन चीज़ों के बनाओ जो आपको नहीं आ रही है। जो चीज़ें आपको आ रही है, जैसे कि samajshastra का उद्भव कब हुआ, किसने किया, ये चीज़ें आ रही है तो उनको छोड़ दो। शॉर्ट के अंदर जो डिफ़िकल्ट चीज़ें हैं, मुश्किल चीज़ें हैं, उनके नोट्स बनाओ खुद की भाषा के अंदर, नोट्स ज़रूर बनाओ और साथ में इनके प्रश्न बैंक भी तैयार करो। जो जो प्रश्न आपको नहीं आते हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, पुराने पेपर्स को हल करके देखिए। पुराने पेपर है वो मैंने यूट्यूब पे करवा दिए हैं, 2014 वाली वैकेंसी उसके भी करवा दिए और 2020 वाली वैकेंसी है उसके भी करवा दिए। और उनके पेपर चाहिए तो आरपीएससी की साइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं या मेरे telegram या जो मैंने बताया है एक sociology classes in Hindi, sociology classes in Hindi एक ऐप है जो आपको इन हिंदी, राइटिंग मेरी मत देखिए, बहुत ही ख़राब राइटिंग है मेरी, तो sociology क्लासेज इन हिंदी एक ऐप है, उसके अंदर आपको ये बुक्स है वो, ये पुराने पेपर्स हैं वो हल भी किए मिल जाएंगे, टेस्ट के रूप में भी आप उनको हल करके देख सकते हो फ्री के अंदर। वहाँ कुछ कंटेंट है वो फ्री के अंदर है, कुछ को आपको पेड करना पड़ता है। तो sociology क्लासेज इन हिंदी मैं उसका लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे आपको चारों के चारों पेपर मिल जाएंगे और टेस्ट के रूप में मिल जाएंगे, आप उनको हल करके देखिए। हाँ, ये एक अच्छी चीज़ है कि आप पहले पेपर को हल करके देखिए ताकि आपको आइडिया हो जाए कि किस प्रकार के प्रश्न है वो पूछे जाते हैं। ये सबसे पहला काम होना चाहिए। जब हम खुद करते हैं तो थोड़ा सा उसमें भेदभाव कर लेते हैं, बाद में मिलान करते हैं कि ये तो मेरा सही था, तो ऐसा नहीं करना है। तो नोट्स बनाने हैं, प्रश्न बैंक तैयार करना है। जहाँ जहाँ भी जैसे आपको कोई प्रश्न नया मिलता है तो उसके टॉपिक वाइज उन प्रश्नों को लिख लीजिए कि ये प्रश्न मेरा गलत हुआ था, उसको अलग से लिख लीजिए। बाद में उसके लिए आपको अलग से किताब नहीं पढ़नी पड़ेगी। क्या नहीं करनी पड़ेगी? किताब नहीं पढ़नी पड़ेगी। तो किताबें पढ़िए, उनके नोट्स बनाइए, पुराना ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दीजिए, पुराने पेपर हल करिए और उनके आधार पे प्रश्न बैंक तैयार कीजिए। और जो रिपोर्ट्स आती है, कभी करप्शन की रिपोर्ट आ गई, कोई महिलाओं पे रिपोर्ट आ गई, कभी किसी प्रकार की रिपोर्ट आ गई, उन रिपोर्ट्स को भी आपको पढ़ना है। करंट अफेयर से भी प्रश्न आते हैं और उनको भी कभी भी आपको मोबाइल के अंदर, आपको अखबार के अंदर आपके टॉपिक से रिलेटेड कोई चीज़ मिलती है तो उसको तुरंत नोट कर ले। हम सोचते हैं बाद में कर लेंगे, बाद में हम भूल जाते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, तुरंत अपने नोट्स के अंदर उसको ऐड कर लेना है। तो नोट्स और प्रश्न बैंक और विस्तार से चीज़ों को पढ़ना, ये तीन ही चीज़ें हैं। नोट्स विस्तार से पढ़ोगे, नोट्स बनाओगे, ज़्यादा से ज़्यादा पेपर हल करके देखने हैं। एक दो आते हैं लेकिन मैंने कोई अभी आनंद नहीं आ रहा है। मैंने घटना चक्कर का प्रैक्टिस सेट मंगवाया है, एक यूथ टाइम कंपटीशन का आता है वो भी मंगवाया है, तो ठीक है, प्रैक्टिस तो हमें करनी पड़ेगी, काम चलाऊ है पर बहुत अच्छा कोई नहीं है उसमें से, तो काम चलाऊ है वो आपको मिल जाएंगे। उसके अंदर यूथ का ले सकते हैं आप, घटना चक्कर का ले सकते हैं, थोड़ी थोड़ी गलतियां आती है तो वो भी आप कोई इग्नोर या उसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। तो ये है दो, पढ़ना डिटेल में, नोट्स बनाना, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना और उनको अगर कोई पर्सन नहीं आ रहा है तो अपने पर्सन बैंक में उनको शामिल करना, दो ही चीज़ें। फिर बाद में जब लास्ट जब एग्जाम का महीना या पंद्रह बीस दिन बचे, तब केवल हमें इनकी नोट्स की और प्रश्न पत्र, प्रश्न बैंक जो अपना है उसी की रिवीजन करनी है। आपके पास पाँच महीने का टाइम है तो आप चार घंटे चार महीने पढ़िए और नोट्स बनाइए, और लास्ट के एक महीने में मान लीजिए आपको अगर नोट्स बनाने में चार चालीस मिनट लगते हैं, उसी टॉपिक को जब रिवीजन करेंगे तो मात्र पाँच मिनट लगेगी। तो ये काम मुश्किल ज़रूर है लेकिन आपके लिए बहुत बेनिफिट है अगर आप इस पोस्ट पे आना चाहते हैं। हो सकता है किसी का तरीका और हो, लेकिन जो मेरा तरीका है, मैंने तीन एग्ज़ाम फाइट की है और तीनों में हमेशा टॉप रैंक रही है, तो मैं नोट्स खुद के बनाता हूँ। अब मैं आपकी क्या सहायता कर सकता हूँ थोड़ा सा वो मैं बता देता हूँ। मैं यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ तो आप उनको देख ही रहे होंगे, तो पूरी डिटेल के अंदर बनाता हूँ। चार पांच किताबों को, जो जो किताबें मैंने आपको बताई है उन सबको एक साथ लेकर मैं वीडियोस बनाता हूं। तो कंटेंट जो मैं वीडियो उपलब्ध करवा रहा हूं, इतना कंटेंट आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। तो आप वीडियोस है क्योंकि तीन होते हैं, वीडियोस आप देखिए। फिर आता है पीडीएफ, पीडीएफ तो देखो पीडीएफ यानी नोट्स, वो खुद के तैयार कीजिए। मेरे पास नोट्स है लेकिन मैं उपलब्ध नहीं करवाता हूं, क्योंकि नोट्स का मतलब होता है केवल रिवीजन करना होता है, उनसे पढ़ना नहीं होता है। एक बार आपने कोई डिटेल के अंदर चीज़ें पढ़ ली तो उसके हिसाब से नोट्स पे आप कर सकते हैं। तो जो मैंने एप्लीकेशन बताया है sociology क्लासेज इन हिंदी, उस पर आपको केवल ऐप के ऊपर नोट्स मिलेंगे। और तीसरा होता है मॉक टेस्ट। तीसरी बात है मॉक टेस्ट।
तो देखो वीडियोज़ और किताबें मैंने बता दी है, वो तो आप वहाँ देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। नोट्स है वो मैं, कोई बार बार कमेंट आते रहते हैं कि सर नोट्स दीजिए, तो नोट्स प्लीज़ मैं नहीं देता, क्योंकि उससे उसका नुकसान है, मेरा कोई नुकसान नहीं होने वाला है। और मॉक टेस्ट, तो जो तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए मेरे पास मॉक टेस्ट हमारा एप्लीकेशन है, उसके अंदर मॉक टेस्ट होते हैं, वीकली टेस्ट होंगे, टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे, SYLLABUS के वाइज टेस्ट होंगे। उस एप्लीकेशन में टेस्ट के अलावा टेस्ट के अलावा ये जितने यूट्यूब के वीडियोस हैं वो एक सिस्टमेटिक ढंग से आपको उपलब्ध रहेंगे। हाँ, कोई ऐसा टॉपिक है जो वीडियोस पे नहीं है, यूट्यूब पे नहीं है, तो वो मैं ऐप में ऑनलाइन क्लास लगा के करवा सकता हूँ, लेकिन ऐसे कोई पाँच सात क्लासें ही होगी, ज़्यादा नहीं हो पाएगी। हाँ, वीकली हम कोई डिस्कस कर सकते हैं, मोटिवेशन उस ऐप पे हो सकता है। पीडीएफ है वो केवल और केवल आप उस ऐप पे देख सकते हैं, उनको डाउनलोड नहीं कर सकते। और मॉक टेस्ट उसके अंदर होते हैं, वीकली टेस्ट होंगे, अच्छे खासे प्रश्न आएंगे जो पिछले पेपरों में आए हुए हैं। तो ये मेरा मेन फोकस इसी पर रहेगा, इससे आपकी रेगुलरिटी बन जाएगी। क्या हो जाएगी? रेगुलरिटी बन जाएगी कि हमने चार पाँच दिनों में एक टॉपिक पढ़ा, दो तीन टॉपिक पढ़ लिए और उसको बाद में अगली तारीख को हल करके देख लिया। तो ये उपलब्ध रहेगा। अगर आप ये इसको संपूर्ण ही मान सकते हैं, रिकॉर्डेड क्लास हो जाएगी, रिकॉर्डेड क्लास होगी यूट्यूब वाली, आपको ऐप पे मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी, लेकिन वो ऐप पे रहेगी, और मॉक टेस्ट हो जाएंगे। और इसके लिए आपको थोड़ा सा सेवा शुल्क भी देना पड़ेगा, क्योंकि हम जब मॉक टेस्ट बनाते हैं तो टाइपिस्ट वाला भी बंदा चाहिए हमें, एप्लीकेशन का भी मंथली चार्ज है वो देना पड़ता है। तो ये पूरा का पूरा वीडियो, नोट्स और मॉक टेस्ट अगर आप कहीं और कोर्स खरीदेंगे तो आप मान के चलना ये दस हज़ार से कम नहीं मिलेगा। कितने से कम नहीं मिलेगा? दस पंद्रह हज़ार से कम मिलने वाला नहीं आपको। ये पूरा का रिकॉर्डेड क्लासें, पीडीएफ और मॉक टेस्ट, और हम उसको इससे लगभग दस या बीस प्रतिशत रेटों में, यानी इनका केवल दस या बीस प्रतिशत, अधिकतम बीस प्रतिशत है, इतने चार्ज के अंदर आपको ये तीनों चीज़ें हैं वो उपलब्ध करवा देंगे। वो आपकी इच्छा है कि ज्वाइन करना या नहीं करना है। और तो उसमें मेन फोकस है वो मॉक टेस्ट पे ही रहेगा और लगभग पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये उसका चार्ज होगा, इससे ज़्यादा होने वाला नहीं है। मार्केट में अगर आप और भी देख सकते हैं, सबका पढ़ाने का अलग अलग तरीका होता है, जो आपको अच्छा लगे। और सेल्फ स्टडी कीजिए। मैंने अपनी पूरी की पूरी स्टडी है वो सेल्फ की है, हमेशा कभी एक दिन भी कोचिंग नहीं गया और बहुत अच्छी रैंक मालिक की मेहरबानी से रही है, आप लोगों की दुआओं से रही है। तो ये हमारा आज की क्लास थी। हाँ, अगर आपको ये सुविधा चाहिए तो आप इसको नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वरना वीडियो तो है मेरे पास, मैं यूट्यूब पे, ऐसा नहीं होता कि पांच वीडियो मैंने यूट्यूब पे डाल दिए और उसके बाद में कहो कि आ जाओ अब अगर और ज़्यादा देखने हैं तो आपको मेरा कोर्स ख़रीदना ही पड़ेगा, ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। सारे के सारे वीडियोज़ हैं वो यूट्यूब पर उपलब्ध रहेंगे। हाँ, पीडीएफ और मॉक टेस्ट के लिए और पुराने पेपर जितने भी, एक और है, पुराने जितने भी पेपर हैं, चाहे नेट के हैं, इसके assistant professor के हैं, यूपीपीजीटी के हैं, जितने भी हैं, आपको एप्लीकेशन पे उपलब्ध रहेंगे फ्री, तो वहाँ आप जाकर उनको हल करके देख सकते हो। आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। सब्सक्राइब करोगे तो आपको भी फ़ायदा हो जाएगा, जो भी क्लासेज होगी आपके पास तुरंत पहुंच जाएगी। धन्यवाद।